जा रहे थे घर जा रहे थे तो हमें एक भाईया मिले जिनके हाथ में गोभी है और वो भी पैक्द गोभी है उन से जाना चाहेंगे भाईया पहले नाम बताइए मेरा नम साहिब सिंग है उत्राक्षंड के उद्धम सिंग नगर जिले साया हूं अब ये नए कानून ये कहते है कि किसान की उपज जो है उस उपज का जो मुल है वो बाजार निर्धारित करेगा अब भारत सरकार के FSS AI संस्ता जो है वो इसको एक लाइसंस देती है जिस लाइसंस नमबर ये देखिए पहले ये बार कोड नमबर है ये पैकिंग करने वाली कंपनी का नाम है ये प्रोडेक्ट का नाम है कॉली फ्लावर नेट वेट है 500 ग्राम एम आर पी है 300 रुपए कीमत 300 रुपए और डेट थी 29-12-2020 अब आपका ये जो लाइसंस होल्डर बजार किसान के पास पहुँचा किसान को इसने बताया कि जो तुने गोबी पैदा की है ना भाई इसकी कोई मांगनी है बजार के अंदर इसको तो कोई ग्राहकी नहीं है मैं ये तुम से ले नी पाऊंगा किसान ने हाथ जोड़े क्योंकि वो फसलती कहां फैकता तो ये 2 रुपए से 4 रुपए प्रती किलो ग्राम के हिसाब से किसान से लेके आए और इसको लाकर अपने वेर हाऊस में रखा, वेर हाऊस में रखने के बाद, जो शेर के मेरे भारत वासी हैं, उनको ये बताया, कि इस बार गोबी पैदाइनी हुई है, गोबी नहीं मिले गी तुम्हें खाने को, और उदर परदे की पीछे, इसको रैपर किया, लाइसन्स नंबर लिखा, मिर पी, म जो किसान की उपज बजार उपज का मुले बजार तैग कर रहा था वो अब इसने किसान से जो दो रुपए या चार रुपए किलो की चीज बजार में लाके 600 रुपए किलो की है जो ये इतना बड़ा वैरिएशन है इसका लाइसन्स भारत सरकार ने इसको दिया है तो ये काले कानून अपने आप में सिद्ध होते हैं कि ये जो पांसो नबे रुपए के लगबग का जो वेरियेशन आ रहा है ये पैसा किसकी जेब में जा रहा है इतनी बड़ी लूट करने का अधिकार इस कंपनी को किस ने दिया राजनात जी माननिय मंत्री जी आप डेड़ साल का इंतजार करने को कह रहे थे डेड़ दिन के अंदर सुबूत के साथ आपके सामने पेश हैं हम लोग ये जो इतना बड़ा वेरियेशन है किसान के खेट से 200 रुपए से 400 रुपए कुंटल की जो गोबी थी वो उपभोकता तक पहुंचते पहुंचते साथ हजार रुपए कुंटल की कैसे हो गई काला बजारी बड़ी या घटी आप ये भोली बाली जनता को अब समझाईए जिसे आप समझा रहे हैं कि किसान कानून को समझ नहीं पा रहे हैं और असल में सरकार को ये तकलीब है कि ये तो हमने चोरी से कानून मनाया था इसको किसान डाउनलोड मौज